आज का लेक्टर जो है वो बहुत एहन है क्यूंकि आज की क्लास के के अंदर हम बहुत सारे concepts के अपर बात करने वाले हैं that are related to the object-oriented programming. आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे generalization के हवाले से कि देखेंगे कि generalization से क्या मुराद है along with that we have also discussed about the subtyping. इसके साथ ही हम लोग specialization की भी बात करेंगे कि specialization की क्या मुराद है object-oriented programming के अंदर. first of all मेरी तमाम दोस्तों से यही request है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल subscribe नहीं किया है वो जल्दी से मेरा चैनल subscribe कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससी सीख सकें. दोस्तों बढ़ते हैं हम आज की अपनी class की तरफ और आज की class शुरू करने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली class के अंदर क्या पढ़ा था. दोस्तों हमने पिछली class के अंदर बाद गी थी inheritance की और मैंने आपको बताया था कि कैसे inheritance जो है वो object-oriented programming के अंदर अमल रखल करती है. इसके साथ ही हम लोगोंने base class को देखा था और इसके साथ हमने derived class को देखा था. ये basically base class और derived class जो है ये inheritance के concept है. इसके साथ ही हम लोगोंने देखा था कि अगर हम inheritance का use करते हैं object-oriented programming के अंदर तो उसके क्या advantages हाफिल होते हैं. इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि आज की class के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं जैसे मैंने आपको पहले भी बताया. जनल्डाइजेशन के हवाले से, सब टाइपिंग के हवाले से, स्पेशलाइजेशन के हवाले से और हम देखेंगे कि abstract classes क्या होती हैं और concrete classes क्या होती हैं. तो चलिए हम सबसे पहले देखते हैं कि generalization से क्या मुराद या. there are many object बहुत फारे object होते हैं with the common characteristic in object model object model के बारे में अब मुझे ज़्यादा detail में बताने के वरूरत नहीं है because we have already studied this concept in our previous lecture हमने वहां पे देखा था कि बहुत फारे objects होते हैं that we make the object model और इनकी कुछ common खसुसियात होती है the common characteristic attribute and the behavior of all these objects are combined in a single general class हम ये फारे के फारे जितने भी common characteristic attribute हैं behavior हैं उनको एक class के अंदर combine करते हैं जिसका हम general class केते हैं base class encapsulate the idea of commonality of derived class in calculation के अंदर मैंने आपको बताया था that is related to the concept of information hiding base class is general class representing the common behavior of of all derived class अब हमारी जो base class है इसी को हम general class कहते हैं इसी को जो है इसके अंदर हमारी जितने भी common characteristic हैं चाहे वो common attributes हैं चाहे वो common behaviors हैं वो हमारी drive class के अंदर आते हैं this concept is known as generalization इसी concept को जो है हम generalization कहते हैं के जिसके अंदर हमारे पास एक base class है all the common characteristics are include in the base class वो उस बेस क्लास के अंदर हैं इसको हम generalization भी कहते हैं या general class भी कहते हैं इसके एक्जंपल जो है आपको right side में नज़र आ रहे ही है ये वही एक्जंपल है जो हम फिछ़ली दो तीन अधे इसके नाधे रहे हैं ये इसके behavior हैं, अब इससे दो हमारी derived class ही बन रही हैं, एक teacher की एक doctor की, अब इनके अपने भी कुछ behaviors हैं, तो इस example के अंदर हमारी जो person वाली class है, ये हमारी general class है, या इसको हम generalization कहते हैं, because this class includes all the common characteristics of derived class, जो के teacher और doctor वाली हैं, तो इनकी जो common characteristics हैं, वो हमारी person class के अंदर माजूद हैं, इसलिए हम इसको general class कहेंगे, इसके बाद, दोस्तों, हमारे पास दूसरा जो concept है, वो है subtyping, या जिसको हम extension B कहते हैं, extension नाम सही जाहिए हैं, कि बढ़ा रही हैं हम किसी चीज़ को, अब इसके अंदर क्या है, subtyping mean that the derived class is behaviorally compatible with the base class, कि आपकी जो derived class है, जो आपने derived किया है from the base class, वो compatible है आपकी base class के साथ, इसके बाद है, derived class has all the characteristics of base class, कि आपकी जो derived class है, उसके अंदर सारी characteristic हैं, आपकी base class की plus some extra characteristic और उसके साथ कुछ extra characteristic भी हैं, behaviorally compatible mean that the base class can replace by the derived class, आपकी जो base class है, वो आपकी derived class से भी replace की जा सकती है, तो यहाँ पे भी वही example है, अब इसके अंदर देखें, कि आपकी वही person की class है, और इस person की class से आपके दो derived class बन रही हैं, जिस्ते एक teacher की है, और एक doctor की है, अब देखें, कि आपकी यह उपर वाली जो person class है, उसके जो सारे attribute हैं, वो आपके derived class के भी attribute हैं, तो आपकी जो derived classes है, that is compatible with the person class, यह आपकी person class के साथ भी compatible हैं, तो इस common sub typing या extension कहेंगे, कि हमारे पाफ एक चीज़ थी, हमने उसको जहाँ थोड़ा सा बढ़ा लिया है, कि उसकी जो common characteristic हैं, वो भी doctor class के अंदर हैं, और doctor class की अपनी भी कुछ extra characteristic हैं, अब यह वो extension है, जो हमारी doctor class के साथ है, या teacher class के साथ है, तो यह हमारी sub typing या extension है, कि उसके अंदर कुछ न कुछ बढ़ जाता है, इसके बाद, आज की class का हमारा जो अगला concept है, वो है generalization versus sub typing, अब देखें, हमने generalization को देखा, जो के हमारी जो base class है, वो हमारी general class है, उसके साथ हमने sub typing को देखा, जिसके extension की बात की, मैंने यह आप लोगों के बताया, कि common characteristics, जो हमारी base class के अंदर होती है, वो भी आ जाती है उसके अंदर, और उसके साथ कुछ extra feature भी हम लोग डाल देते हैं, तो इसको हम sub typing या extension कहते हैं, तो यहां पर है sub typing and generalization are related concept, यह दोनों जहें एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, sub typing, extension and generalization is the way to look the same thing in a two way, बस यह समझ ले, कि एक चीज़ को जो है वो दो त्रीकों से देखा जा रहा है, sub typing is looking at the thing from top to bottom, कि sub typing के अंदर हम यह देखते हैं, कि उपर हमारी base class के अंदर जो characteristic हैं, वो नीचे भी हैं, और उसके साथ कुछ extra भी हैं, तो इसको हम top bottom operates कहेंगे, where as the generalization, we are looking at the thing from the bottom to top, कि generalization के अंदर हम यह देखते हैं, कि नीचे जो हमारे derived class हैं, उनकी जो characteristic हैं, वो हमारी base class के अंदर भी हैं, तो यह हमारी bottom to top approach होगी, तो यह subtyping जो है, वो top bottom approach होगी, और जो आपकी generalization है, यह आपकी bottom, top जो है, वो approach होगी, इसके बाद, दोस्तों, आज की class का जो हमारा अगला concept है, that is known as the specialization, अब यह specialization क्या है, we want to add classes to existing hierarchy of classes, having many similarities to already existing class, but some part of its behavior is different or restricted, के पहले हमने base class देखी, फिर हमने derived class देखी, अब हमारी जो derived class है, इसके जो कुछ behavior है, that are restricted, उनके उपर कुछ restriction है, in that case, we will use the concept of specialization, जब derived class के उपर, कुछ behavior के उपर, आपकी restriction होगी, तो इसको हम specialization कहेंगे, कि यह special चीफ बन गई है, जैसे मैं यह कहता हूँ, कि हमारा आम ने जो है, वो handicap person के लिए wheelchair बना दिये, तो वो wheelchair जो है, चेर तो वह से भी है, अब wheelchair बन गई है, handicap person के लिए, तो वो उसके लिए special chair है, तो इसी तरह, class तो हमारे पाँ पहले ही है, derived class भी है, और base class भी है, हमने base class से derived class derived की है, लेकिन उसके अंदर हमने कुछ चीजों के उपर restriction लगा दिये, checks लगा दिये, इसको हम specialization कहेंगे, specialization means that the derived class is behaviorally incompatible with the base class, कि आपकी जो derived class है, वो incompatible है base class के पाद, लेकिन जो आपने पीछे concept पड़ा है, subtyping का या extension का, उसके अंदर हमने कहा है, कि वो compatible होती है, behaviorally incompatible means the base class cannot always replace by the derived class, कि आपकी जो base class है, वो आपकी derived class से replace नहीं की जा सकती, derived class है, some different of restricted characteristics than the base class के आपकी जो derived class है, उसकी कुछ restriction है characteristic के अवाले पे, दोफ्तु, इसकी भी example, अगली screen के उपर मैं आप लोगों को दिखाने लगा हूँ, specialization की, इसमें देखे, suppose, we want to add more classes of adult for some special requirement like for ID card generation such that is person but it is age greater than 18 and having all the behavior of the person class, we derived adult class from the person class and restricted the age in the class as shown in the diagram, मैं यहाँ पे आपको left side में एक तफ्री नवर आ रही है, यह वो ही person की class है, इसमें से हमने दो classes जहें वो derived की है, एक को हमने child का नाम दे दिया है, दूफरी को हमने adult का नाम दे दिया है, आप देखे, इन दोनों classes के अंदर जो है, वो restriction है, आप वो restriction क्या है, कि जो adult हैं, उनकी जो age है, वो 18 साल से ज्यादा है, यहाँ पे आपको नवर भी आ रहा होगा, लेकिन आपके पाफ जो child हैं, उनकी जो age है, वो 18 साल से कम है, लेकिन यह जो age वाला character है, यह आपकी base class के अंदर भी माजूद है, और यहाँ पे देखे, यह 0 से start हो रहा है, और यहाँ पे adult class के अंदर जो है, वो 18 से उपर की अगर age है, यह restriction है, तो उसका ID काड बन सकता है, लेकिन जो child class है, वो 18 साल से age कम है, और उसका ID काड नहीं बन सकता है, तो यह जो restriction है, that way to prevent the specialization of that class, यह हमारी specialization होगी, तो यह हमारा specialization का concept है, उमीद है, आप लोगों को समझ आ आ गया होगा, कि हम अपनी derived classes के अंदर जहाँ कुछ restriction लगा देते हैं, इसके बाद दोस्तों, आज की class का हमारा आखरी जो concept है, वो है, abstract class versus concrete class, अब यहाँ पे आपको एक class नज़र आ रही है, person की, अब उस person की class से हम लोगों ने derived की teacher की class, doctor की class, student की class, lawyer की class, और director की class, अब इ इनके वो जो उपर आपकी base class के अंदर करेक्टरिस्टिक हैं, वो सारी की सारी इन में तो आ जाएंगी, along with that, इनकी कुछ extra भी करेक्टरिस्टिक हैं, जैसे teacher teach करता है, doctor check-up करता है, student study करता है, lawyer trial करता है, character जो है, वो working करता है, तो यह उनकी extra करेक्टरिस्टिक हैं, अब इस हैं, abstract class, abstract class is the class from which we derived the other classes, कि abstract class मुराद, वो class है, जहां से हम दूसरी classes को derived कर सकें, इसके अंदर, जो person की class है, वहां से हम बाकी की classes derived कर सकते हैं, तो person की class है, वो तेरा abstract class है, इसके बाद, जो concrete class है, the class we have derived from the base class is known as the concrete class, अब base class से हम जो class derived करते हैं, इसको हम concrete class करते हैं, अब यहां पे निचे एक table number आ रहा है, जिसके अंदर आपको abstract class person दिखाई गई है, और concrete class के अंदर teacher, doctor, student, lawyer और director को दिखाई आ गया है, मुझे उमीद है कि आप लोगों को abstract classes और concrete classes की समझ आ गई होगी, दोस्तों, ये थे ह हमारे कुछ basic concept object oriented programming के हावाले से, मुझे उमीद है, आप लोग information hiding के बारे में भी सीख गई हैं, जिसमें हम encapsulation और abstraction यूज करते हैं, आप inheritance के बारे में भी सीख गई हैं, जिसमें हमारे पाब base class है, और derived class है, direct class है, जिसको हम child class केते हैं, abstract class और concrete class का भी आप लोगों को पता च गया है कि हम लोग जो है, इन सारी चीज़ों को जो हमने पीछे concept पड़े हैं, इनका हम code करें, इसको code करने के लिए हमें एक particular software की जरूरत पड़ेगी, जोस्तों, आइंदा आने वाली class के अंदर मैं ना सिरफ उस particular software के बारे में आपको बताऊंगा, बलके ये सिखाऊंगा क कैसे आपने उसको download करना है, या install करना है, दोस्तों, आज की class हम यहीं पे खतम करेंगे, और आज की class खतम करने से पहले हम summarize कर लेते हैं कि आज की class के अंदर हमने क्या पड़ा है, आज की class के अंदर हम लोगों ने बाद की generalization के हवाले से, subtyping को देखा, जिसको हम extension भी कहते ह हैं, abstract classes को देखा, concrete classes को देखा, दोस्तों, मुझे उमीद है, आप object oriented programming के हावाले से काफी कुछ सीख रहे होंगे, दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो से अच्छी लग रही हैं, तो आपने like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share करें, और comment जूरूर किया करें, और मेरा channel 24 4R7 Teachers Online सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुँच सकें, और आप उससे सीख सकें, दोस्तों, मिलते हैं अगली object oriented class में, पुस्वकत तक के लिए, अला हाफिज